नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल PFP में। मार्केट में बहुत दिनों से वीकनेस दिखाई दे रही है और इसी के कारण आज हमें गैप अप ओपनिंग देखने को मिली। शॉर्ट कवरिंग होती हुई नजर आई थी, लेकिन शॉर्ट कवरिंग टिक नहीं पाई और वापस मार्केट हमें नीचे आता हुआ नजर आया है। वन परसेंट की गिरावट हमें आज भी कंटिन्यू रहती हुई नजर आई है। Nifty 50 14,600 तोड़ चुका है। Nifty बैंक के बारे में बात करें तो 34,000 का लेवल्स हमें टूटते हुए नजर आए हैं। Nifty मिड कैप के बारे में बात करें तो वन पॉइंट थ्री सेवन परसेंट की गिरावट हमें दिखाई दे रही है। एडवांस डिक्लाइन रेशियो आपको क्लियरली ऑफकोर्स डिक्लाइन के फेवर में ज्यादा दिखाई देगा क्योंकि मार्केट का सेंटीमेंट बहुत ही वीक दिखाई दे रहा है। कमोडिटीज के बारे में बात करें तो क्रूड ऑयल में वन परसेंट की गिरावट है, नेचुरल गैस में ढाई परसेंट की गिरावट है, गोल्ड हमें फ्लैट ट्रेड करता हुआ नजर आता है, सिल्वर भी, अ, समवॉट फ्लैट ही ट्रेड कर रहा है। अब जनरली मार्केट अगर नीचे आती है तो गोल्ड में हमें तेजी देखने को मिल जाती है, लेकिन इस बार ऐसा नहीं हो रहा है। उसका रीजन है कि ग्लोबल मार्केट्स में इतनी ज्यादा नेगेटिविटी आपको दिखाई नहीं देगी जितनी आपको इंडियन मार्केट्स में दिखाई दे रही है और इसी के कारण गोल्ड ऊपर नहीं जा रहा है। अगर पूरी की पूरी वर्ल्ड मार्केट्स नीचे आती है तो एक अलग बात है, तो हमें गोल्ड ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता है, लेकिन फिलहाल ग्लोबल मार्केट से ज्यादा वीकनेस हमें Nifty 50 यानी कि इंडियन मार्केट्स में दिखाई दे रही है। Nifty के चार्ट्स पर क्लियरली हमें शानदार गैप अप ओपनिंग देखने को मिली, लेकिन गैप अप ओपनिंग होने के बाद मार्केट वहां पर टिक नहीं पाई, लगातार गिरावट ही देखने को मिली है। मार्केट बहुत ही ज्यादा वीक होती हुई नजर आई। 14,500 पर सपोर्ट लिया और वहां से एक छोटा सा बाउंस बैक दिखाया है। डेली कैंडल पर देखते हैं तो हमें यहां पर क्लियरली पता चलता है कि जिस कंसोलिडेशन के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं बहुत दिनों से कि 14,500 से करके 15,300 का कंसोलिडेशन का जोन चल रहा है, उसके सपोर्ट के प्राइस पर Nifty फिलहाल हमें ट्रेड करता हुआ नजर आता है। उसी लेवल पर आ चुका है जिस लेवल से सपोर्ट लेने के बाद एक अच्छी तेजी हमें देखने को मिली, एक अच्छा बाउंस बैक हमें देखने को मिला था। आज Nifty ने 14,500 को रिस्पेक्ट किया, एक छोटा सा बाउंस बैक दिखाया है, बड़ा प्राइस रिजेक्शन नहीं है, लेकिन ऑफकोर्स Nifty ने यहां पर सपोर्ट लेने की कोशिश की है। कल जैसे हमने डिस्कस किया था, Nifty के दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, 14,600 और 14,500, और पहला सपोर्ट तो टूट चुका है। 50 डेज का मूविंग एवरेज जो कि 14,600 का है वो हमें टूटता हुआ नजर आ रहा है, तो स्लाइटली Nifty वीक दिखाई दे रही है। तो क्या Nifty में और भी गिरावट हो सकती है? Nifty में ऑफकोर्स गिरावट हो सकती है क्योंकि ओवरऑल माहौल यहां पर वीक दिखाई दे रहा है। दूसरे जो ग्लोबल क्यूज दिखाई दे रहे हैं वो भी थोड़े से वीक दिखाई दे रहे हैं, लेकिन इतनी ज्यादा गिरावट हो चुकी है 15,300 से Nifty हमें 14,600 के आसपास आता हुआ नजर आया है बिना किसी मेजर शॉर्ट कवरिंग के। तो यहां पर एक शॉर्ट कवरिंग होती हुई नजर आ सकती है और उसके चलते Nifty हमें ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता है। लेकिन अगर Nifty में ज्यादा स्ट्रेंथ हमें दिखाई नहीं देती है तो नीचे के लेवल्स पर आपको लेवल्स ध्यान में रखने चाहिए। नीचे का जो इंपॉर्टेंट लेवल है वो है 14,000 का लेवल, 100 डेज का मूविंग एवरेज भी यही लेवल है और 14,000 ऑफकोर्स एक साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी बनकर आएगा। बीच में छोटे मोटे सपोर्ट जरूर है, लेकिन मेन सपोर्ट इसका 14,000 का लेवल बनकर आता है। तो इस लेवल को आपको ध्यान में रखना चाहिए और मेंटली प्रिपेयर रहना चाहिए।
आरएसआई के बारे में बात करें तो आरएसआई भी आपको वीक दिखाई देगा, 42.68 का आरएसआई है, कंटिन्यूसली हमें ये नीचे जाता हुआ नजर आता है। तो ये भी ऑफकोर्स एक पॉजिटिव संकेत हमें दिखाई नहीं दे रहे हैं। मार्केट में बहुत समय से एक सिग्निफिकेंट आठ दस परसेंट का करेक्शन देखने को नहीं मिला, इसलिए अगर ऐसा और पाँच से पाँच दस परसेंट का करेक्शन हो जाता है तो ये एक हेल्दी करेक्शन माना जाएगा और लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर्स के लिए एक शानदार अपॉर्चुनिटी होगी। मार्केट इतना गिर चुका है, कई सारे स्टॉक्स नीचे आते हुए नजर आए। अगर आप चाहते हैं तो हम आपके लिए ऐसा स्पेशल वीडियो बनाएंगे कि जहां पर हम best stocks to buy now के बारे में बात करें। आप कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा। पिछले एक महीने से मार्केट में जो वीकनेस बनी हुई है वो यूएस बॉन्ड यील्ड्स की वजह से बनी हुई है। आज भी हमें 6% की शानदार तेजी देखने को मिली, 1.74 तक ये बॉन्ड यील्ड जाता हुआ नजर आया है। तो ऑफकोर्स अब इन्वेस्टर्स के पास एक ऑप्शन है, stock market से वो पैसा निकाल सकते हैं जहां पर वैल्यूएशंस बहुत ही क्रेजी चल रहे हैं, और बॉन्ड मार्केट में डाल सकते हैं, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं जहां पर आपको ज्यादा स्टेबिलिटी प्रोवाइड होती है। तो इसी के कारण बार बार nifty 50 में हमें प्रेशर दिखाई दे रहा है। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन के केसेस जो लगातार बढ़ रहे हैं, स्पेशली महाराष्ट्र में, ये भी बहुत ही बड़ा टेंशन बना हुआ है। छः महीने पहले जितने केसेस वन डे आ रहे थे उतने फिलहाल वापस आते हुए नजर आते हैं, तो सेकेंड वेव शुरू होता हुआ नजर आ रहा है, तो लॉकडाउन का डर भी बन चुका है। तो ये भी ऑफकोर्स नेगेटिव न्यूज़ है जिसे मार्केट हमें फैक्टर्ड इन करती हुई नजर आ रही है। ये सब न्यूज़ तो आपको गूगल पे मिल जाएगी, किसी वेबसाइट पे मिल जाएगी, लेकिन इसके अलावा एक रीज़न है जो कि मुझे लगता है ये बड़ा रीज़न है जिसके कारण मार्केट फिलहाल हमें करेक्शन मोड में दिखा दे रहा है। वो रीज़न मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। मैं ऐसे कई बिजनेसमैन को जानता हूं जो अपने पैसे इन्वेस्ट करते हैं अपने बिजनेसेस में, stock market में, बॉन्ड मार्केट में, अलग-अलग जगह अपने वेल्थ को क्रिएट करना चाहते हैं। तो जब मार्केट में क्रैश हुआ, जब लॉकडाउन हुआ, तब उनके खुद के बिजनेसेस भी बंद हो चुके हैं, किसी को भी परमिशन नहीं थी अपना बिजनेस ऑपरेट करने को, सबको घर पे बिठा दिया था, जो कि ऑफकोर्स उस समय जरूरी भी था। तो उनके पास पैसा था तो वो stock market में तब इन्वेस्ट करे थे, क्योंकि मार्केट के वैल्यूएशंस भी ऑफकोर्स क्रैश हुआ है तो अट्रैक्टिव हो जाता है, तो वहां पर लोग इन्वेस्ट करे थे। लेकिन फिलहाल क्या है, फिलहाल सिचुएशन बदल चुकी है, खुद के बिजनेसेस ओपन हो चुके हैं, फिलहाल वो धंधा कर रहे हैं, अपने बिजनेसेस को ऑपरेट कर रहे हैं, वो एक्सपांड करना चाहते हैं, अपने बिजनेस के जो एक्सपेंसेस होते हैं उन्हें चलाना चाहते हैं, उनके जो लोन होते हैं उन्हें वो रीपे करना चाहते हैं। तो इसीलिए मार्केट से इन्वेस्टमेंट निकल रहा है और अपने बिजनेसेस में हमें जाता हुआ नजर आता है। यह मुझे लगता है। आपका क्या कहना है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। न्यूज़ के बारे में बात करना शुरू करते हैं तो सबसे पहले फेडरल रिजर्व के बारे में बात करेंगे। इंडिया में जैसे आरबीआई है उनकी मीटिंग होती है, तो यूएस में फेडरल रिजर्व है, उनकी मीटिंग में फेडरल रिजर्व का मानना है कि इकोनॉमी स्ट्रांग होती हुई नजर आ रही है, इन्फ्लेशन भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए इंटरेस्ट रेट अभी तक बढ़ाए नहीं जाने वाले, कोई भी हाइक वहां पर देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये ओवरऑल मार्केट के लिए अभी भी पॉजिटिव बात है। जनरली होता क्या है, जब इन्फ्लेशन ज्यादा हो जाता है तो उसे कंट्रोल करने के लिए इंटरेस्ट रेट को बढ़ाया जाता है, लेकिन फेडरल रिजर्व फिलहाल वो डिसीजन नहीं ले रहे हैं, इंटरेस्ट रेट को वो कम ही रखना चाहते हैं जिससे इकोनॉमी में वापस ग्रोथ हमें जल्द ही देखने को मिले। तो ये stock market के लिए अभी भी एक पॉजिटिव बात ही है, क्योंकि मार्केट में पैसा अभी भी ज्यादा आएगा, मार्केट में इंटरेस्ट रेट अभी भी बहुत ही कम है, जिससे ईजी मनी हमें फ्लो होता हुआ नजर आएगा।
फ्यूचर रिलायंस से रिलेटेड न्यूज़ है, Delhi high court restrains 24,713 crore acquisition, तो ये डील को रिस्ट्रेन कर दिया है। सिंगापुर आर्बिट्रेशन ने जो डिसीजन लिया था, जो ऑर्डर दिया था, उसे ही अपहोल्ड कर रहे हैं। तो ये रिलायंस के लिए तो नेगेटिव न्यूज़ है, लेकिन उससे ज़्यादा नेगेटिव न्यूज़ ये फ्यूचर ग्रुप के लिए बनकर आती है। एयरटेल से रिलेटेड एक न्यूज़ है कि एयरटेल अफ्रीका मोबाइल मनी में टीपीजी राइस फंड इन्वेस्ट करना चाहते हैं 200 मिलियन डॉलर्स, तो ये ऑफकोर्स एक पॉजिटिव न्यूज़ बनकर आती है। भले ही एयरटेल अफ्रीका में इन्वेस्ट करेंगे, लेकिन ये भारतीय एयरटेल के स्टॉक को भी ऑफकोर्स बेनिफिट तो करने ही वाला है। अडानी ग्रीन से रिलेटेड न्यूज़ है, 9,785 करोड़ उन्होंने रेज किए हैं one of Asia's largest project financial deals के लिए। तो ये भी एक पॉजिटिव बात है अडानी ग्रीन के लिए, क्योंकि वैल्यूएशन इतने महंगे हो चुके हैं तो कुछ नंबर्स दिखाना भी बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। वेल्सपन कॉर्प ने ऑर्डर्स लिए हैं 777 करोड़ के, तो ये भी एक पॉजिटिव बात है वेल्सपन कॉर्प के शेयर होल्डर्स के लिए। गो एयर का आईपीओ आता हुआ नजर आ सकता है, 4000 करोड़ का ये बड़ा आईपीओ हो सकता है। कब आता है, क्या आएगा, कितना अप्लाई करना है, ये तो हम ऑफकोर्स बाद में डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन एक और आईपीओ है जहां पर हम पैसा बना सकते हैं, तो कैसा आता है ये हम आगे देखेंगे। कल्याण ज्वेलर्स का आईपीओ आज एंड हुआ है, 2.61 टाइम्स का सब्सक्रिप्शन हमें देखने को मिला, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा वीक सब्सक्रिप्शन है। मार्केट में इतनी लिक्विडिटी होने के बावजूद ज़्यादा हमें सब्सक्रिप्शन देखने को नहीं मिला। हमने आज भी चर्चा की थी, कल भी चर्चा की है, टेलीग्राम पर हमने आपको अपडेट किया था कि इसमें आपको अवॉइड करना चाहिए। आई होप आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन किया है। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो उसकी ज्वाइनिंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक का आईपीओ आज दूसरा दिन है, उसमें भी कोई ज़्यादा जोश दिखाई नहीं दे रहा है। आज जाकर फुल सब्सक्रिप्शन हमें देखने को मिला, तो इसे भी अवॉइड करना ही बेहतर रहेगा। नज़ारा टेक्नोलॉजीज का आईपीओ बहुत ही जोरदार दिखाई दे रहा है, 10 टाइम सब्सक्रिप्शन हमें देखने को मिला। लिस्टिंग गेंस के लिए आप यहाँ पर अप्लाई करने के बारे में सोच सकते हैं। इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम भी शानदार दिखाई दे रहा है, पैसा यहाँ पर हमें डबल होता हुआ नजर आ सकता है, तो यहाँ पर आप अप्लाई करने के बारे में सोच सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.